हेलो my YouTube family, कैसे हैं आप सब लोग। आज मैं आपको एक demo दे रही हूँ ड्राई स्किन पर और डस्की स्किन पर। दोनों ही टिप्स एंड ट्रिक्स मैं आपके संग फॉलो करूँगी कि आपको ड्राई स्किन पर कैसे वर्क करना है। तो सबसे पहले यहाँ मैं क्लिनज़र यूज़ कर रही हूँ बायोटिक का। आप फेस वॉश कर सकते हैं अगर आप क्लिनज़र यूज़ न करना ना चाहें तो। यहाँ पे मैं क्लिनज़र यूज़ करूँगी। क्लिनज़र यूज़ करने का ये फ़ायदा है कि जो इंटरनल इम्प्योरिटी होती है वो अच्छे से क्लीन हो जाती है। तो इतने अमाउंट में मैं यहाँ पर लूँगी। उसके बाद मैं यूज़ करूँगी sanyashifa अकेडमी के ही ब्रश। जब भी आप कोई लिक्विड प्रोडक्ट यूज़ करते हैं तो आपको ओनली सिंथेटिक ब्रश ही यूज़ करने हैं। पूरे फेस पे एंड नेक पे मैं अच्छे से कवर कर लूँगी, उसको एक मिनट के लिए छोड़ दूँगी। एंड अभी चल रहा है रेनी सीज़न, तो मैं उसके अकॉर्डिंग ही आपको मेकअप करना बताऊंगी, क्योंकि इस सीज़न में ना ज़्यादा स्किन ड्राई होती है और ना ज़्यादा ऑयली। तो आपको किस अमाउंट में सी टी एम करना है वो मैं आपको सारा इसमें अच्छे से बताऊँगी। आफ्टर वन मिनट मैं क्लींजर को क्लीन कर रही हूँ अच्छे से, और उसके बाद मैं यहाँ पर यूज़ करूँगी टोनर। टोनर मैं यहाँ पे प्लम का यूज़ कर रही हूँ। प्लम का टोनर आप ऑल स्किन टाइप पे यूज़ कर सकते हैं, सेंसिटिव स्किन पर भी, ऑयली एंड ड्राई पे भी। आप और भी कंपनी का रोज़ वाटर यूज़ कर सकते हैं, बट प्लम का जो रोज़ वाटर है बहुत माइल्ड है, इससे आपको बिल्कुल भी जलन नहीं होती है, क्योंकि सेंसिटिव स्किन पे थोड़ा सा जो रोज़ वाटर होता है वो हार्श लगता है, जलन करता है, तो ये ऐसे बिल्कुल भी नहीं करेगा। इसको आपको दो मिनट के लिए ड्राई होने देना है। अपने हैंड से आपको इसको बिल्कुल भी नहीं सुखाना है, जितना टाइम ये लेता है उसको आपको देना है। सी टी एम का ये मेन प्रोसेस ही है। अगर आप जल्दी से जल्दी सारे स्टेप करेंगे तो आपका जो सी टी एम है बिल्कुल भी अच्छा नहीं होगा। अब यहाँ पर मैंने मॉइस्चराइज़र यूज़ किया है बायोटिक का। मॉइस्चराइज़र को मैं अच्छे से पूरे फेस पे और नेक पे कवर कर दूँगी। आफ्टर वन मिनट अब हम यहाँ पर यूज़ करेंगे प्राइमर। फॉरएवर फिफ्टी टू का प्राइमर मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पे, हाइड्रेटिंग प्राइमर। ये बहुत अच्छा प्राइमर है because skin dry है क्लाइंट की, और मैं यहाँ पे एक पंप लिया है। इसको अच्छे से फेस पे स्प्रेड कर देंगे, इसको ड्रैग नहीं करना है। ये मैंने आपको अपनी पहले की वीडियोस में भी बताया है कि आपको किस तरीके से प्राइमर लगाना है। ड्राई स्किन को हाइड्रेशन की ज़रूरत होती है, इसलिए यहाँ पर हम हाइड्रेटिंग प्राइमर लगा रहे हैं। इसको अच्छे से मैं पूरे फेस पे एक लेयर क्रिएट करूँगी। अब यहाँ पर मैं करेक्टर लगा रही हूँ। यहाँ पर जो मैं करेक्टर यूज़ कर रही हूँ वो रिकोड का करेक्टर है। ये काफ़ी थिक करेक्टर है, बहुत अच्छे से आपकी करेक्शन करता है, आपके डार्क सर्कल को हाइड करता है। तो यहाँ पर मैं आपको दो तरीके से करेक्टर लगाना सिखाऊंगी, ब्रश से एंड ब्लेंड से, ब्लेंडर से सॉरी। तो ब्रश से जब आप करेक्टर लगाते हैं तो आपको उसी जगह पे डैप डैप करना है, उसको फैलाना नहीं है। जहाँ पे भी आपकी डिसकलरेशन है उसी को हाइड करना है, उसी जगह पर। करेक्शन को कभी, करेक्टर को लगाते हुए कभी भी उसको फैलाया नहीं जाता है, जो डार्क स्पॉट होते हैं उनके ऊपर ही उसको लगाया जाता है। यहाँ पर मैं आपको एक बार अपने हाथ पे करके बताती हूँ कि किस तरीके से आपको डैपिंग मोशन देना है। आपको ड्रैग बिल्कुल भी नहीं करना है, आपको उसको सिर्फ टैप टैप करना है अपने डिसकलरेशन के ऊपर। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाती हूँ किस तरीके से करना है।
यहाँ पर मैं थोड़ा सा करेक्टर अपने हैंड पे लिया है ताकि आप लोग देख सकें पास से कि आपको करना कैसे है, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है। आपको ऐसे करके नहीं लगाना है, आपको उसी जगह पे डैप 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 करना है और दो मिनट के बाद, एक सेकंड के बाद ही ये सूख जाएगा। तो आपके जो डार्क सर्कल्स हैं वो अच्छे से हाइड हो जाएंगे। करेक्शन अच्छे से ना होना ये भी एक बहुत बड़ा रीज़न है, आपका बेस आफ्टर काला पड़ सकता है थोड़ी देर के बाद। तो यहाँ पर मैं ब्लेंडर ले रही हूँ। मैं यहाँ पे आपको ब्लेंडर से भी करके दिखाती हूँ कि ब्लेंडर से क्या फ़र्क होता है और ब्रश से क्या फ़र्क होता है। आपका जो ब्लेंडर है वो बहुत अच्छा होना चाहिए क्योंकि ब्लेंडर एक बहुत अहम रोल निभाता है आपके पूरे मेकअप में। तो अगर आपको ब्लेंडर चेक करना है कि आपको कैसे लेना चाहिए वो भी मैं आपको आगे डिटेल में बताऊँगी। तो देखिए अब मैंने वन साइड पे ब्रश यूज़ किया है, सेकंड पे ब्लेंडर, तो ब्लेंडर से काफ़ी सारा प्रोडक्ट ब्लेंडर में आ गया है। तो इसीलिए जब आप करेक्शन करते हैं फेस पे तो या आप ब्रश यूज़ कीजिए या अपनी फिंगर, बट आपको उसी जगह पे उसको ब्लेंड करना है जहाँ पे डार्क सर्कल्स हैं। तो यहाँ पर मैं दोबारा से अपने करेक्शन को ठीक कर रही हूँ क्योंकि ब्लेंडर में काफ़ी सारा प्रोडक्ट आ गया था। क्योंकि अगर आपकी करेक्शन अच्छी नहीं है तो आपका बेस अच्छा नहीं हो सकता, कुछ टाइम के बाद वो काला पड़ ही जाएगा। यहाँ पर अब बेस को मैं न्यूट्रलाइज़ कर रही हूँ। तो यहाँ पर मेरे पास पांच तरीके के कलर्स हैं, बट इनकी स्किन से कोई भी कलर मैच नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर हम दो कलर को मिलाकर इनकी स्किन के अकॉर्डिंग कलर बनाएंगे। आप अपने फाउंडेशंस को मिक्स एंड मैच करके कोई भी कलर बना सकते हैं, आपको ज़रूरी नहीं है बहुत सारे फाउंडेशंस लेने हैं। आपको दो बॉटल फेयर एंड डार्क लेना है और उसके बाद आप अच्छे से बना सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने ये कलर इनको अप्लाई किया तो ये थोड़ा सा इनके लिए लाइट पड़ जाता है। अभी मेरे को टोन टू टोन मेकअप देना है, बिल्कुल भी हम फेयर नहीं करेंगे। आप डस्की स्किन पे भी फेयर मेकअप दे सकते हैं, बट आज हम टोन टू टोन मेकअप करेंगे। नेक्स्ट आगे वाले demo में मैं आपको बताऊंगी कि आप डस्की स्किन को भी फेयर कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने दो शेड्स लिए हैं, तो उनको मैं अच्छे से मिक्स करूँगी और इनके शेड बनाऊँगी, फेस को न्यूट्रलाइज़ करूँगी। जब भी आप मेकअप करते हैं आपको ये बात ध्यान रखनी है, न्यूट्रलाइजेशन में आपको हमेशा स्किन टोन का ही बेस लगा के न्यूट्रलाइज़ करना है। अगर आप सोचेंगे यहाँ पर हम एक टोन अप करके क्लाइंट को अच्छे से कर दें, बट थोड़ी देर के बाद बेस काला ही होगा। ये कुछ स्टेप्स हैं इंपॉर्टेंट जो कि आपको फॉलो करने हैं, इससे आपका बेस बहुत अच्छा स्मूथ एंड लॉन्ग लास्टिंग बनेगा। अब यहाँ पर इनका जो कलर है वो रेडी हो गया है। देखिए सेम मैच का कलर बना है। आपको क्लाइंट को अगर गोरा करना है तो उसको बिल्कुल भी फाउंडेशन आपको ऑलवेज उनके स्किन टोन का ही लेना है। क्लाइंट को फेयर करने के लिए आप करने के लिए और ट्रिक्स हैं जो कि मैं आपके साथ शेयर करूंगी। तो यहाँ पर हम डैप डैप करके पूरे फेस पे लगा लेंगे। अगर आप यहाँ पर ड्रैग करते हैं अपने ब्रश को तो जो नीचे आपने करेक्शन करी है वो सारा हट जाएगा। आपका जो प्राइमर बेस है, आपका जो मॉइस्चराइज़र है वो सब हट जाएगा। तो इसलिए हमेशा आपको dab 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 tap करके यूज़ करना है एंड एक ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से उसको अच्छे से ब्लेंड करना है। ब्यूटी ब्लेंडर आपको हमेशा दो होने चाहिए।
अगर आप एक ही ब्यूटी ब्लेंडर से सारे काम करेंगे तो आपका पूरा फेस पे करेक्टर, कंटोर, हाइलाइटर, फाउंडेशन सब मिक्स हो जाएगा। यहाँ पर मैं आपको अपने हैंड पे करके बता रही हूँ कि आपको किस तरीके से ब्लेंडर चलाना है। एक तो होता है dab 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 motion, second होता है one two one two ratio. आप दो तरीके से फेस पे ब्लेंडर चला सकते हैं। एक आप चलाएंगे dab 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 motion में, एंड सेकंड जो तरीका है वो है वन टू वन रेशा। अगर आपको इसको डिटेल में सीखना है तो मैं एक वीडियोस पे बना दूंगी। आपको थ्री फिंगर से पकड़ना है अपने ब्यूटी ब्लेंडर को और इस तरीके से ब्लेंड करना है जैसे एक छोटा न्यू बॉर्न बेबी होता है उसके फेस पे आप कुछ पाउडरिंग कर रहे हैं, इतना सॉफ्ट आपका हैंड होना चाहिए। I hope आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। जितना आप ब्लेंडर को दबा दबा के करेंगे आपका जो नीचे के products हैं वो सारे हट जाएंगे, सब मिक्स एंड मैच हो जाएंगे, तभी आपका बेस काला पड़ता है। बहुत स्मूथली, बहुत धीरे टाइम देकर अच्छे से अपने बेस को आपको ब्लेंड करना है और उसको थ्री फिंगर से पकड़ना है, तो आपका जो प्रेशर है वो ऑलरेडी कम ही होगा। अब आप देख सकते हैं पूरे फेस पे मैंने अच्छे से उसको ब्लेंड कर दिया है। एंड जो भी मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं, hi I am Chetna and मैंने अपना professional makeup course sanyashifa academy से किया है। एंड यहाँ पर अब मैं फाउंडेशन के दो कलर को मिक्स एंड मैच करके इनके कलर का शेड बना रही हूँ। फर्स्ट कलर है यहाँ पर फेयर एंड सेकंड है मीडियम। दोनों को हम मिक्स करेंगे एंड मैं फेयर के दो पंप लूँगी अच्छे से शेक करके, एंड जो मीडियम शेड है उससे हम वन पंप लेंगे। थ्री पंप इज़ इनफ. आप एक bridalmakeup अच्छे से कर सकते हैं। एक मेकअप करने में आपको तीन पंप ही लगते हैं। आप अच्छे से नेक कवर कर सकते हैं। बहुत रेयर होता है कि आपको थोड़ा सा और लेना पड़े अकॉर्डिंग टू क्लाइंट। तो यहाँ पर मैं उनको उसको अच्छे से मिक्स एंड मैच करूँगी एक सिंथेटिक ब्रश से और पूरे फेस पे उसको लगाऊंगी। एंड रिगार्डिंग प्रोफेशनल मेकअप, आपके कुछ भी क्वेश्चंस हैं तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं पूरी कोशिश करूँगी उनके आंसर देने की। फाउंडेशन को अच्छे से मैंने मिक्स एंड मैच कर लिया है एंड यहाँ पर अब हम डैप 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 करके लगा रहे हैं पूरे फेस पर। आप देख सकते हैं एक भी टोन मैंने अप नहीं किया है, बिल्कुल टोन टू टोन मेकअप है। इस प्रोफेशनल मेकअप एक ऐसा मेकअप कोर्स है जहां पर अपने क्लाइंट का अगर आपका ब्लश ज़्यादा हो गया है आप कम कर सकते हैं, कम है ज़्यादा कर सकते हैं, कंटूर गलत हो गया ठीक कर सकते हैं, फाउंडेशन का शेड बना सकते हैं एंड आपको बहुत सारे फाउंडेशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पर मैंने एक दूसरा ब्यूटी ब्लेंडर लिया है, उसका रेशो मैं आपको बता रही हूँ, या तो वन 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 रेशो जो होता है डैप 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 एंड या वन टू वन, और आपको थ्री फिंगर से पकड़ना है हमेशा, तो उसका प्रेशर बहुत कम रहता है। उसको अच्छे से पूरे फेस पे ब्लेंड कर लेंगे। हम जब ब्लेंडिंग स्टार्ट करेंगे तो नीचे से स्टार्ट करेंगे, क्योंकि जब हम ब्लेंडिंग करते करते आइज़ की तरफ जाते हैं तो प्रोडक्ट कम रहता है। अगर आप ऊपर से ही डायरेक्टली ब्लेंडर शुरू कर देंगे चलाना तो आइज़ पे काफ़ी ज़्यादा प्रोडक्ट डिपॉजिट हो जाता है और आपकी क्रीज लाइन बन जाती है। आइज़ पर जब हम करेंगे तो ब्लेंडर को आगे से पकड़ने के बाद उसको अच्छे से आइज़ पे करेंगे। ऑलवेज़ क्लाइंट को बोलेंगे जब आप आइज़ पे उनके ब्लेंडिंग कर रहे हैं कि आप ऊपर की साइड देखिए, क्योंकि फाउंडेशन जब गीला होता है और जब क्लाइंट नीचे देखता है तो आइज़ पर क्रीज लाइन पड़ जाती हैं।
अच्छे से मैं पूरे फेस पे ब्लेंड करूँगी विद नेक। यहाँ पर मैं फॉर एवर फिफ्टी टू का कंसीलर यूज़ कर रही हूँ फॉर हाईलाइटिंग। अब हम हाईलाइटिंग करेंगे और इसको भी अच्छे से ब्लेंड करेंगे। हाईलाइटिंग को ब्लेंड करते वक्त आपको उसी जगह पे ब्लेंडर को डैप डैप करना है और मैं दूसरी साइड से कर रही हूँ ताकि मेरा जो फाउंडेशन और हाईलाइटिंग का जो कलर है वो मिक्स ना हो। आपको उसकी हार्श लाइन को ख़त्म करना है, मतलब आपको फाउंडेशन और आपका हाईलाइटिंग कलर अलग से ना चमके। तो मैं इसे अपर साइड ब्लेंड करूँगी। एंड अब मैं यहाँ पर एक मिनी ब्लेंडर ले रही हूँ। आइज़ का जो हाईलाइटिंग पॉइंट्स है उसको मैं अच्छे से ब्लेंड करने के लिए बहुत ईजीली हो जाता है। मेरे पास मिनी ब्लेंडर है इसलिए मैं इसे ब्लेंड कर रही हूँ, अदरवाइज़ आप beauty blender, big beauty blender से भी अच्छे से ब्लेंड कर सकते हैं। बहुत अच्छे से इसको ब्लेंड करना है। आइज़ पे आपको बहुत कम प्रेशर से ब्लेंड करना है। जितना आप कम प्रेशर देंगे उतना अच्छा आपका बेस बनेगा। यहाँ पर मैं क्रीम कॉन्टोर का यूज़ कर रही हूँ। तो अकॉर्डिंग टू बॉडी इनका फेस थोड़ा सा चबी है, अकॉर्डिंग टू बॉडी, ऐसे नहीं है कि बहुत चबी है। जब आप मेकअप करते हैं तो आपको बॉडी के अकॉर्डिंग फेस जज करना होता है। तो यहाँ पर मैंने स्लांटिंग में इनका रिकॉर्ड की जो क्रीम कॉन्टोर है वो की है और जॉ लाइन पे की है, क्योंकि मुझे इनका फेस मोटा नहीं दिखाना है और इनकी जो नोज़ है थोड़ी सी छोटी है, तो इसलिए मैंने पूरा नोज़ को कवर किया है। कॉन्टोर आपके जो फीचर्स होते हैं उनको इन्हेंस करता है, आपकी जॉ लाइन जो एक्स्ट्रा चिन डबल चिन उसे कट करता है, आपके गालों को मोटा पतला, आपकी नोज़ को बड़ा छोटा सब दिखा सकता है। इसकी भी एक ट्रिक्स होते हैं, तो वो मैं आपको सब आपसे शेयर करूँगी धीरे धीरे अपनी वीडियोस में। एंड आपके भी अगर कुछ क्वेश्चंस हैं तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। कंटोर को आपको अपर साइड ब्लेंड करना है। आपको रेशे one two three four five, one two three four five, अब मैं आपको हैंड पकड़ के दिखा रही हूँ, वन टू थ्री फोर five, इस तरीके से आपको ब्लेंडर चलाना है ऊपर की side, one two three four five, one two three four five, इस तरीके से आप करेंगे तो बहुत ईजीली हो जाएगा। और जो नीचे का जॉ लाइन का है उसको आपको नीचे की तरफ ब्लेंड करना है। और जब आप ब्लेंड करते हैं तो आप ब्लेंड करने के बाद ये ध्यान रखिएगा जो थोड़ी सी हार्श लाइन होती है उसको हल्का सा सॉफ्ट करें। एक दो बार प्रैक्टिस करेंगे बहुत ईजीली हो जाएगा। इसी तरह दूसरी साइड भी आपको one two three four five, one two three four five के रेशे से करेंगे तो बहुत ईजिली आपका कॉन्टोर ब्लेंड हो जाएगा। एंड नीचे भी आपको सेम करना है। एंड सेट करने से पहले मेकअप को मैं ब्यूटी ब्लेंडर चला रही हूँ आइज़ पे ताकि क्रीज लाइन ना पड़े। एंड यहाँ पर मैं लूज़ पाउडर से बेस को सेट कर रही हूँ। तो सबसे पहले आपको टी जोन सेट करना है, अपनी आई सेट करनी है लूज़ पाउडर से एंड टी जोन सेट करना है, बहुत अच्छे से सेट करना है। पाउडर आपको कम लेना है, टाइम आपको ज़्यादा देना है। ऐसा नहीं है कि आप बहुत सारा पाउडर लेके सिर्फ एक दो मिनट आपने डैप डैप किया और हो गया, नहीं, आपको प्रोडक्ट कम लेना है और उसको ब्लेंड अच्छे से करना है। इस स्टेप में अगर आप बहुत सारा पाउडर लेके सेट करते हैं अपने बेस को तो एक तो ये पैची होने का डर है और आपका बेस जो है बहुत ज़्यादा पाउडरी पाउडरी लगेगा, डूईनेस बिल्कुल भी नहीं आएगी और फ्लॉलेस बिल्कुल भी नहीं लगेगा। तो प्रोडक्ट कम लीजिए, उसको ब्लेंड अच्छे से कीजिए। अब यहाँ पर मैं कंसील कर रही हूँ आइज़ को, कंसीलर लगाया है मैंने लाइट कलर का।
अच्छे से दोनों को ब्लेंड कर देंगे एंड पाउडर से इसको सेट कर देंगे और एक से दो सेकंड का इसको टाइम देंगे। एंड अंडर आई पे मैं यहाँ एक्स्ट्रा लूज़ पाउडर लगा रही हूँ क्योंकि अब हम ग्लिटर वर्क करेंगे तो जब ग्लिटर वर्क करते हैं आपको एक्स्ट्रा पाउडर ज़रूर लगाना है ताकि आपका ग्लिटर ईजीली डस्ट ऑफ हो जाए। यहाँ पर मेरे पास बहुत सारे ब्लेंडिंग ब्रश हैं बट आपको according to eyes blending brush choose करने हैं। इनकी आइज़ बहुत छोटी हैं तो हम छोटे छोटे ब्लेंडिंग ब्लेंडिंग ब्रश से काम करेंगे। जितनी आइज़ छोटी है उतने छोटे ब्लेंडिंग ब्रश आपको पिक करने हैं। बी परफेक्ट की कार्निवल पैलेट मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पे। एक ही पैलेट में आपको सारे शेड मिल जाते हैं, इसके पिगमेंट्स बहुत अच्छे हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं लाइट शेड लूँगी ब्राउन क्रीज लाइन को डिफ़ाइन करने के लिए। तो जब भी हमको छोटी आइज़ पे काम करना है तो आपको क्रीज लाइन पे थोड़ा सा अपर साइड जाना ही होगा। अगर अपर साइड कलर नहीं लगाएंगे तो आइज़ और ज़्यादा छोटी लगेंगी। तो क्रीज लाइन के ऊपर मैं थोड़ा कर रही हूँ और आपने क्रीज लाइन पे ब्रश रखा और आपको पीछे से होल्ड करना है, आगे से बिल्कुल भी नहीं पकड़ना है। आप क्रीज लाइन पे ब्रश रखेंगे and one two three four five नीचे की साइड राउंड राउंड करते आएंगे and one two three four five और आगे से आप जिगजैग जिगजैग चलाएंगे ब्रश। अगर आप आगे ब्रश को राउंड करेंगे तो आपका सारा प्रोडक्ट फैल जाएगा। ऑलवेज डस्ट ऑफ करना है आपको और आइज़ पे आपको इसी तरीके से ब्रश चलाना है one two three four five and one two three four five. आपको सी पोर्शन में आना है और आगे हमेशा जिगजैग जिगजैग चलाना है। ये हो गया आपका क्रीज लाइन बनाने का तरीका। और भी इजी वे में मैं आपको ट्राई करूँगी सिखाने का कि आपको आई मेकअप कैसे करना है, तो ये भी बहुत ईजी तरीका है। अब सेम मैं दूसरी आइज़ पे भी क्रीज लाइन को बना रही हूँ। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा डार्क ब्राउन शेड लिया है, मैं आपको दिखाना भूल गई। तो डार्क ब्राउन शेड शेड को मैं यहाँ पे पुट कर रही हूँ। इनर आउटर कॉर्नर में मैं उसको पुट करके उसको अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ सेम टेक्निक से one two three four five one two three four five. Eye makeup करते हुए आपको तीन मेजर चीज़ें ज़रूर याद रखनी है, कलर को पुट करना, कलर को ब्लेंड करना एंड शेडिंग देना। आपको जब पता चल जाएगा कि कहाँ आपको पुट करना है, कहाँ ब्लेंड करना है, कहाँ शेडिंग, तो बहुत अच्छा आई मेकअप होने वाला है। तो यहाँ मैंने डार्क ब्राउन शेड लेके नीचे अच्छे से कलर को पुट कर दिया है। अब आप देख सकते हैं ये एक तरीके से स्मोकी लुक हो गया। आप इसको एज it is भी छोड़ सकते हैं, बट यहाँ पर आज हम ग्लिटर वर्क करेंगे। तो लास्ट में मैं अच्छे से क्रीज लाइन को पूरा फिल कर रही हूँ। उसके बाद यहाँ पर हम डस्ट ऑफ कर रहे हैं जो भी एक्स्ट्रा प्रोडक्ट गिरा है। प्लीज़ थोड़ा सा ये वॉइस को इग्नोर कीजिएगा जो बैकग्राउंड में चल रही है, ये बाहर का शोर है। अब मैं नीचे डार्क ब्राउन शेड लग रही हूँ, आउटर कॉर्नर में लिया है और उसको अच्छे से ब्लेंड किया है। अंडर आई करते वक्त आपको डार्क शेड हमेशा आउटर कॉर्नर से स्टार्ट करना है, इनर कॉर्नर तक आपको लाइट शेड पे आना है। अब यहाँ पर हम गोल्डन ग्लिटर अप्लाई करेंगे। ग्लिटर मैं गोल्डन ज्वेलरी के कंट्रास्ट में अप्लाई कर रही हूँ। तो ये भी आपको बहुत चीज़ें ध्यान रखनी होती है कि आपका क्लाइंट की ज्वेलरी कैसी है, ड्रेस कैसी है, आपको वार्म साइड जाना है या कूल साइड जाना है। तो ज्वेलरी इनकी गोल्डन है तो मैं गोल्डन ग्लिटर अप्लाई कर रही हूँ सेंटर में। एंड फ्लफी ब्रश की हेल्प से आपको बहुत सारा ग्लिटर एक बार में नहीं लेना है, उसको अच्छे से टाइम देके धीरे धीरे डैब डैब करके लगाना है। ऑलवेज़ ग्लिटर को डस्ट ऑफ करना है जब भी आप लेते हैं, कोई भी प्रोडक्ट आप जब लेते हैं तो आपको उसको डस्ट ऑफ ज़रूर करना है। दोनों आइज़ पे सेम मैं ग्लिटर अच्छे से अप्लाई कर लूँगी। जेल लाइनर लगाएंगे, यहाँ पे मैं जेल लाइनर इंग्लॉट का यूज़ कर रही हूँ, बहुत अच्छा जेल लाइनर है। जेट ब्लैक आपको लुक देता है अपनी ब्राइड्स पे, बहुत अच्छे से इसको आप यूज़ कर सकते हैं। तो जब भी आपको लाइनर लगाना है ऑलवेज़ यूज़ सेंटर, आपको बीच में से ही स्टार्ट करना है अपना लाइनर लगाते वक्त। आपको पतली सी एक लाइन ड्रॉ करनी है आगे। जब आप हुडेड आइज़ पे काम कर रहे हैं, जब आप छोटी आइज़ पे काम कर रहे हैं, आपको काफ़ी मोटा लाइनर नहीं देना है। जब आप लाइनर अप्लाई करते हैं छोटी आइज़ पे बड़ा लाइनर, तो आइज़ और छोटी ड्रॉपी लगती हैं। अब मैं यहाँ पतला सा लाइनर लगा रही हूँ और पीछे की साइड से मैं उसको काफ़ी थोड़ा सा मोटा कर रही हूँ और मैं एक ब्लेंडिंग ब्रश की हेल्प से उसको पीछे की साइड से ब्लेंड करूँगी आउटर कॉर्नर की साइड। एंड यहाँ पर अब हम यूज़ करेंगे पाउडर कंटोर। मैं आई मैजिक का पाउडर कंटोर यूज़ कर रही हूँ। ये नोज़ को मैं अच्छे से कंटोर करूँगी। जब आप लिक्विड प्रोडक्ट यूज़ कर लेते हैं तो उसको लॉक करने के लिए पाउडर प्रोडक्ट यूज़ करने ज़रूरी हैं। एंड मैं एक एंगुलर ब्लश लूँगी, उसको अच्छे से पाउडर कंटोर को लॉक करूँगी जो मैंने जॉ लाइन पे और चिन एरिया पे लगाई थी अपर साइड। जिस तरह हमने लिक्विड किया था उसी तरह हम पाउडर कंटोर करेंगे और उसको अच्छे से लॉक करेंगे। यहाँ पर मैं ब्रश लगा रही हूँ पिंक कलर का, मैंने मीडियम शेड लिया है क्योंकि स्किन डस्की है। According to skin blush pick करना बहुत ज़रूरी है। तो ऑलवेज़ ब्रश जब आप लगाएंगे तो पीछे से स्टार्ट करेंगे लगाना, टेम्पल से। आगे से जब आप ब्लश लगाएंगे तो बहुत सारा सारा लग जाता है, तो हमेशा आपको पीछे से लगाना है और ब्रश बहुत स्मूथ चलाना है डैपिंग मोशन में। आउटलाइन कर रही हूँ लिप्स पर और लिप्स को थोड़ा सा मैं बड़ा करूँगी क्योंकि इनके ऊपर वाले जो लिप्स हैं वो थोड़े से छोटे हैं। तो एक प्रोफेशनल मेकअप का मतलब यही होता है कि आपको इनकी ब्यूटी को इन्हेंस करना है। दोनों लिप्स को मैं सेम शेप दूंगी। जब आपको लिप्स को बड़ा दिखाना होता है तो आपको आउटर कॉर्नर पे लिप लाइनर देना होता है एंड जब थोड़ा छोटा दिखाना होता है तो आप लिप्स के अंदर को फिल करना होता है। यहाँ पर मैं पारुल गर्ग मैम की लिपस्टिक यूज़ कर रही हूँ। यहाँ पे मैं दो शेड यूज़ करूँगी, महरून एंड ब्राउनिश, क्योंकि जो ड्रेस का शेड है उसको बनाने के लिए तो मैंने यहाँ पे दो शेड यूज़ किए हैं। आई लैशेज़ हमेशा आपको आइज़ को स्ट्रेच करके लगाना है तो आपकी आई लैशेज़ बहुत अच्छे से फिट हो जाएंगी। अब हम लगाएंगे हाइलाइटर। हाइलाइटर पिक करते भी आपको ये ध्यान रखना है कि आपके स्किन टोन से मैच हो। अगर आप हाइलाइटर भी लाइट या डार्क लगा देंगे तो वो भी एक कारण है कि आपका बेस थोड़ी देर के बाद ग्रे हो जाएगा।
स्किन के
अकॉर्डिंग हाइलाइटर को पिक करना बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं आपके संग सारे टिप्स एंड ट्रिक्स शेयर करूंगी, डिटेल में आपके संग वीडियो शेयर करूंगी एक एक प्रोडक्ट की, एक एक स्टेप की कि आपको कैसे फॉलो करना है। लास्ट अब मैं यहाँ पर मैक का कॉम्पैक्ट यूज़ कर रही हूँ। जो भी हमने काम किया है फेस पे उसको फिनिशिंग देने के लिए आपको कॉम्पैक्ट यूज़ करना ही होता है और कॉम्पैक्ट हमारे मेकअप को लॉन्ग लास्टिंग बनाता है। लूज़ पाउडर सिर्फ हमारे बेस को सेट करता है, उसको स्टे नहीं देता है। तो जहाँ जहाँ पे आपने हाईलाइटिंग किया है वहाँ वहाँ पे आप इसको अप्लाई करेंगे। बहुत हल्के हाथ से आपको अप्लाई करना है और इसको लगाने के बाद फेस पे एक अलग ही ग्लो आता है। बहुत अच्छा कॉम्पैक्ट है। एंड यहाँ पर मैं ब्रो बॉन पे हाइलाइटर लगाऊंगी और इनर कॉर्नर में हाइलाइटर लगाऊंगी। एंड गाइस ये है फाइनल लुक। कैसा लगा आपको मेरा मेकअप प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। एंड आने वाली वीडियोस में आपके संग मैं सारे वो ट्रिक्स और हैक शेयर करूंगी जो कि मैंने सीखे हैं, हमें अकेडमी में सिखाए गए हैं। आप घर बैठे बैठे बहुत अच्छा मेकअप सीख सकते हैं बिल्कुल फ्री। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर ये वीडियो आपके लिए थोड़ी सी भी यूज़फुल है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.